Hello friends, welcome to my channel mamta vlog। और आज मैं अपने वीडियो का स्टार्ट यहीं से कर रही हूँ। ये मैं सुबह सुबह अपने सामान को sanitize कर रही हूँ। अभी सुबह का टाइम है, अभी मेरा कुछ भी काम नहीं हुआ है, सबसे पहला काम यही हो रहा है। तो मैं यहाँ पे अपने राशन के सामान को sanitize कर रही हूँ। ये सामान तो वैसे कल ही आ गया था, इसको आए चौबीस घंटे हो गए हैं, लेकिन तुरंत सामान को छूना सही नहीं रहता, इसीलिए मैं इसको आज कर रही हूँ। और यहाँ पे मैं बाल्टी में बनाई हूँ होममेड सैनिटाइज़र। इस, इसमें मैं ली हूँ गुनगुना पानी, उसमें डाली हूँ एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच नमक और दो चम्मच सर्फ। बस तीनों को मिक्स कर लिया और इसमें मैं अपने सामान को धो धो के बस रख दे रही हूँ। नीचे में बिछाई हूँ एक पुराना टावल, उस पर रख दे रही हूँ तो पानी मेरा सारा वो टावल पे ही सूखे गिरेगा। और पानी जब सूख जाएगा, फ़ैन चल रहा है तो मैं इनको रख लूँगी अंदर। और हाँ, आज मैं ब्रेकफास्ट में एक बहुत ही ख़ास रेसिपी बनाने वाली हूँ। ये आटे से बनता है और इसमें कई सारी सब्जियाँ भी पड़ती हैं। वैसे सब्जियाँ डालना ऑप्शनल है, आप लोग चाहें तो डाल भी सकते हैं या फिर स्किप भी कर सकते हैं। तो रेसिपी देखने के लिए मेरे वीडियो को पूरा देखें। मैं अपने सामान को sanitize कर चुकी हूँ और यहाँ पे Siddhant की चल रही है ऑनलाइन क्लास। तो जब तक इसकी क्लास चलती है तब तक से हम फटाफट से बना लेते हैं अपना यम्मी सा ब्रेकफास्ट, क्योंकि पढ़ाई करने के बाद तो भूख लगेगी ही ना। हम यहाँ पे लिए हैं दो बारीक कटी हुई प्याज, दो से तीन गाजर है जिसको हम कद्दूकस कर लिए हैं, और एक मीडियम साइज की शिमला मिर्च है उसे भी बारीक कट कर लिए हैं। अब हम यहाँ पे लेंगे एक बाउल, उसमें मैं ली हूँ दो कटोरी आटा, और जिस कटोरी से आटा लिए थे सेम उसी कटोरी से हम लेंगे एक कटोरी दही, और इसको हम अच्छे से फेंट लिए हैं। ये घर की बनी हुई दही है, इसमें ये खट्टी नहीं है। तो हम पहले आटे को दही में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा-थोड़ा सा पानी। इसका हमें एक स्मूथ बैटर बनाना है जिसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहें, बिल्कुल स्मूथली रहे। देखिए बिल्कुल इस तरह से बिल्कुल स्मूथ है, इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं है। यहाँ पे हमारा एक स्मूथ सा बैटर बनके रेडी है। ये देखिए, ये ना तो ज़्यादा गीला है ना ही सूखा है, बहुत ही स्मूथली फ्लो हो रहा है। और अब हम इसमें अपनी कट की हुई सब्जियाँ डाल लेंगे। आप चाहें तो इसमें और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो, और जो पसंद ना हो उनको आप हटा भी सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। मसालों में हम डा-, हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच से कम मैं ली हूँ काश्मीरी लाल मिर्च। इससे ना क-, इनको डालने से कलर बहुत अच्छा आता है हल्दी और काश्मीरी मिर्च को। और टेस्ट के लिए मैं डालूंगी इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर और डेढ़ चम्मच मैं नमक डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए नमक। और अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए बिल्कुल इसी तरीके का आपको बैटर बनाना है जब आप बनाएंगे तो।
इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद इनको 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। अभी 10 मिनट हो चुका है और अब हम ढक्कन हटा के देखते हैं। ये देखिए हमारा जो बैटर है ये अच्छे से सेट हो गया है। हम इसको एक बार और मिक्स कर लेंगे। और अब हम गैस पे रखे हैं एक तवा और इसमें हम हल्का सा लगा लेंगे तेल इस तरह से। अभी यहाँ पे हमारा तवा अच्छे से गर्म हो गया है और अब हमने उस पर लगा लिया तेल। और अब हम एक कलछुल की हेल्प से या फिर एक बड़े चम्मच की हेल्प से अपना बैटर को इस पर डालेंगे और अच्छी तरीके से इसके इस तरह से फैला लेंगे। इसको ना तो ज़्यादा मोटा बनाना, ना ही ज़्यादा पतला, इसको मीडियम साइज़ में बनाना है। और अब हम इसके किनारों को भी सेट कर लेंगे और एक साइड इसे कम से कम पाँच से सात मिनट तक पकने देंगे। मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे इसे। अभी सात मिनट हो चुका है और ये देखिए हमारा जो पराठे का कलर है ये चेंज हो गया है इस तरह से। अब हम इसे इस इस साइड भी थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। थोड़ा थोड़ा सा ही लगाना है और फिर इसको हम पलट देंगे दूसरी तरफ़। इस साइड भी हमने पराठे पे तेल लगा लिया है, अब हम इसको पलट देंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, कितनी अच्छी तरीके से ये पका है। अब हम दूसरी साइड भी पाँच मिनट तक पका लेंगे। अभी पाँच मिनट हो गया है, अब मैं दिखाती हूँ इस साइड से भी। ये देखिए, इस साइड से भी बहुत अच्छी तरीके से पक गया है ये। तो हम गैस का फ्लेम इसमें मीडियम ही रखेंगे और इस तरह से दोनों साइड हमारे अच्छे तरीके से पक गए हैं और हमारा पराठा तैयार है। ये पराठे बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और इन्हें बनाने के बाद आपको रोटी सब्ज़ी बनाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दोनों ही चीज़ें इसमें हैं। और इस तरह से आप इसका रोल बना के बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.